काश ऐसा कोई मनजर होता मेरे काधे पे तेरा सर्व होता काश ऐसा कोई मनजर होता आज उस सिंगर का जनल दिन है जिन्होंने अपने म्यूजिक से सबता दिल जीत रखा है जिन्होंने पूरे देश में अलग-अलग भाशाओं में गाने गा कर और अपना संगीत दे कर एक अलग ही छाप छोड़ी हुई है जो जाने माने गर्ण सिंगर भी है जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ सिंगर हरी हरन की आज उनके जन दिन के दिन हम उनके बारे में बात करेंगे और साथ में सुनेंगे उनके कुछ लोग प्रिये गाने नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गगन और आप देख रहे हैं मीडिया दर्बार का एंटर्टेइन्मेंट चैनल हरियारन मुंबई में एक तम्लिल ब्रामिन अईयर फैमिली में बड़े हुए और उनके पास बैचलर इन साइंस एंड लौ की डिग्री भी है जाने माने करनाटिक वोकलिस्ट शीमती अलामेडू एंड लेट हैसे मनी के वेटे हरियारन ने अपने परिवार का यूजिक टैलन को आगे बढ़ाया शीमती अलामेडू उनकी पहली गुरू रही यही से उन्होंने कर्नाटिक म्यूजिक सीखा तीनेज के टाइम मेहनी आसन से इंस्पार होकर हरी अरन को गजलो का शौख हुआ मैं किसी के दास्ते तलब में हूँ मैं किसी के और उन्होंने हिंदुस्तानी म्यूजिक की क्रेनिंग उस्ताथ गुलाम मुस्तफा खांग से लेनी शुरू कर दी वहरोज 13 घंटे सिंगिंग की पैक्तेश किया करते थे हरी अरन तमिल फिल्म इंड़स्री में 1992 में उन्हें इंट्रड्यूस किया था एया रह्मान में जो उस वक्त ऐस ब्यूजिक डैक्टर डेब्यू करने जा रहे थे मनी रफ्षन की फिल्म रोजा के गाने के लिए जिसका नाम था थंजा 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 इसके बाद हरी हरन की जर्नी स्टार्ट हो गई और उन्होंने 500 से भी जादा तमिल सौंग्स और 200 से भी जादा हिंदी सौंग्स गर रहे हरी हरन एक बहतरीन गजल सिंगर भी है एज गजल सिंगर उन्होंने 30 से भी जादा अलबम रिलीज करी है यह 1996 हरी हरन के लिए सबसे बड़ा और सबसे लखी साल साबित हुआ उन्होंने मुंबई बेस कंपोजर और सिंगर लैसले लूइस के साथ मिलकर एक बैंड बनाया ज 2010 कॉमलवल गेंग उपनी सेलिविनी में हरी हरन ने स्वागतन जीद गाया था 2004 में होने गौर्मेंट उप इंडिया की तरफ से पद्लूशी से सम्मानिक किया गया हरी हरन रोयल स्टैट बैजल सलेक एंटीवी अंट्लक का भी हिस्सा रह चुके हैं जो ओन एर हुआ दिसंबर 2015 में आई ही उनके जनल्जन के दिन नज़त डालते हैं उनके कुछ गानों की और आजरे तो ही रहे तेरे बिना हम कैस जीओं आजरे आजरे इन आखों में बस जा तो चांद दे चांद दे आजरे दिल की अजरे इतना ही मैं गरिदर भरें हे अब लेता हुँ आपसे व्यदा फिल्म हर संझीत के जुडे सारी ख़बरों के लिए हमारा चैनल मीडिया दर्बार एंटर्टेइमेंट को सब्सक्राइब करना ना भूलें मैं फिर आऊंगा एक और मज़दार खबर के साथ तक बस्ते लिए बाई